जय श्री कृष्णा। सभी चाहते हैं कि हमारी मनोकामना पूर्ण हो जाए, वो भी 24 घंटे के अंदर। जी हाँ, आपने सही सुना और सही पढ़ा। 24 घंटे के अंदर आपकी कोई भी मनोकामना हो वो जल्दी से पूरी हो जाए। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा ही उपाय लेके आई हूँ जिसको करने से आपकी मनोकामना 24 घंटे के अंदर असरदार हो जाएगी। मगर हाँ, एक बात आपसे कहना चाहती हूँ, कई लोगों के कमेंट्स भी आएंगे, कई लोग प्रश्न भी करेंगे कि 24 घंटे में अगर सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण होने लग जाए, पूरी होने लग जाए, तो फिर तो दुनिया में कोई दुखी रह ही ना जाए। बिल्कुल सही बात है। अगर हर एक इंसान की मनोकामना 24 घंटे के अंदर पूरी हो जाए तो इस दुनिया में, संसार में कोई भी दुखी ना रहे, सब खुश रहें। मगर मैं भगवान से चाहती हूँ, अपने श्री कृष्ण भगवान से चाहती हूँ कि ऐसा ही हो जाए, हर एक इंसान की मनोकामना 24 घंटे के अंदर पूरी हो जाए और इस संसार का कोई भी व्यक्ति दुखी ना रहे, सभी खुश रहें। मगर कहते हैं ना ये संभव ही नहीं है। अपने कर्मों का फल तो हमें भोगना ही है। जो कर्म किए हैं उसका फल आज नहीं तो कल हमें भोगना ही है। प्रारब्ध बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। भाग्य का फल, कर्म का फल हमेशा हमेशा हमें भोगना पड़ता है। तो चलिए इस बात को छोड़ते हैं, मगर हम आज जो वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए एक ऐसा उपाय लेके आई हूँ जिसको करने से 24 घंटे के अंदर आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। मगर ये भी चीज़ आपको मैं बता दूं, मनोकामना कैसी। अब एकदम से आप ये नहीं सोचिए कि मुझे करोड़ों रुपए मिल जाए, मुझे लाखों रुपए मिल जाए, या ऐसा कुछ हो जाए कि मैं कोई राजा बन जाऊं, मंत्री बन जाऊं, मुझे कोई आ, फिल्म स्टार बनना है, ऐसी आ, मनोकामना नहीं जो कभी पूरी हो ही नहीं सकती। ऐसी चाहत, ऐसी इच्छा जो संभव हो सके। ये नहीं कि मेरा अपना मकान हो जाए तो 24 घंटे के अंदर आपका अपना मकान हो जाएगा, नहीं ना। तो ऐसी कोई चीज़ जो पॉसिबल नहीं है इतनी जल्दी, वो चीज़ आप मांगे, वो चीज़ आप सोचें तो वो नहीं हो सकता ना। ऐसी कोई मनोकामना जो काफ़ी लंबे समय से रुकी हुई है, जिसे आप चाहते हैं, जैसे कि आपका पति आपसे बहुत प्यार करने लगे, ये है मनोकामना। आप दोनों जीवन साथी में हमेशा प्रेम बना रहे, हमेशा प्रेम रहे, आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि रहे, घर में लड़ाई झगड़े नहीं हो, आपस में बहुत सारा प्रेम हो, ये है मनोकामना। कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली है और वो है मनोकामना कि इस एग्ज़ाम में आप पास हो जाएं, फेल नहीं हो, ये है मनोकामना। किसी का स्वास्थ्य ठीक नहीं, आप चाहते कि उसका स्वास्थ्य ठीक हो जाए, वो ठीक रहे, उसे कोई बीमारी, कोई परेशानी ना हो, ये है मनोकामना। आपके बच्चों का पढ़ाई में मन लगे, इधर उधर ना भटके, जिद नहीं करे, चिड़चिड़ापन ना करे, ये छोटी सी मनोकामना। छोटी छोटी मनोकामनाएं, छोटी छोटी इच्छाएं जब पूरी होने लगती है ना, तो वो जाके आगे आपकी बड़ी इच्छा और बड़ी मनोकामना के रूप में बदल जाती है। तो इसीलिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब आपकी छोटी इच्छाएं पूरी हो जाएं तो बड़ी इच्छा पूरी होने में ज़्यादा समय नहीं लगता। तो इन छोटी छोटी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आज मैं आपके लिए छोटा सा ही उपाय लेके आई हूँ।
आपने करना क्या है? और हाँ, सबसे पहले तो अब ये भी प्रश्न आएगा कि किस दिन करना है, किस समय करना है, सुबह करना है, शाम करना है, तो मैं आपको बता दूं, कोई दिन नहीं देखना, कोई समय नहीं देखना कि किस घड़ी करना है, रात में करेंगे, दिन में करेंगे, सुबह करेंगे, शाम करेंगे, किस दिन करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। अब जो उपाय है, उस उपाय के लिए जो चीज़ें आपको चाहिए वो मैं आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले एक तांबा का लोटा। तांबे का लोटा सभी के घर में होता है, तो एक तांबे का लोटा ले लीजिए। अब आप बोलेंगे तांबे का ही लोटा क्यों चाहिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूं। ग्रहों के देवता या ग्रहों के राजा सूर्यदेव, और सूर्यदेव का प्रतीक है तांबा। तांबे को सूर्यदेव का प्रतीक माना जाता है। जब आप तांबे का लोटा ले लेंगे तो सूर्यदेव की कृपा दृष्टि भी आपको प्राप्त हो जाएंगी। और मैं आपको ये बता दूं कि ग्रहों में जो सूर्यदेव को पिता का दर्जा प्राप्त है, तो पिता का आशीर्वाद भी आपको मिल जाएगा। दूसरा, आपने इस लोटे के अंदर जल मिलाना है, जल भर देना है। अब जल आप क्यों, मैं ये भी बता दूं कि जब आपने इसके अंदर जल भरा तो जल है चंद्रमा का प्रतीक, और हमारे ग्रहों में जो चंद्रमा को माता का दर्जा दिया गया है, तो आपको माता और पिता दोनों का आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा। तांबे का लोटा लेना है, इसमें जल भर देना है, ठीक है। जो चंद्रमा मन का प्रतीक भी माना जाता है, आपका मन बड़ा चंचल है, इधर उधर भटकता है, तो वो भी स्थिर होगा। इस लोटे में जब आप भर देंगे तो आपका मन जो चंचल है वो भी स्थिर हो जाएगा। तीसरी चीज आपको चाहिए चांदी का सिक्का। आप कहेंगे चांदी का सिक्का अगर किसी के पास नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर कोई महिला है घर में तो पैर में जो बिछिया पहनते हैं वो भी चांदी की होती है, चांदी की बिछिया ले सकते हैं। वो नहीं है तो पैरों में पहनने वाली पायल, कोई भी चांदी की चीज, कोई भी चांदी की वस्तु उसे आप ले लीजिए। चांदी की कोई भी वस्तु आप ले सकते हैं। तो चांदी की वस्तु में आपको मैंने चीज़ें बता दी, कोई भी चीज़ ले लीजिए। अब आप उसे पहले साफ कर लीजिए, अगर पाँव का बिछिया या पायल है तो उसे साफ कर लीजिए। चांदी का छल्ला है, अंगूठी है कोई, वो भी ले सकते हैं। नहीं तो चांदी का सिक्का है तो वो तो सर्वोत्तम है। आप या चांदी का कोई टुकड़ा, कोई भी चीज़ हो, छोटी सी चीज़ आपको चांदी की अवश्य चाहिए, उसे साफ कर लीजिए और इसी कलश के अंदर, इसी लोटे के अंदर आप उस पानी के अंदर इस चांदी की चीज़ को, इस वस्तु को डाल दीजिए। आप कहेंगे चांदी का वस्तु क्यों डाला, मैं ये भी बता दूं, चांदी माँ लक्ष्मी का प्रतीक है। सफ़ेद रंग है चांदी का, माँ लक्ष्मी का सफ़ेद रंग है, और इससे जो सोना चांदी होता है वो माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। तो आपने चांदी का सिक्का या जो भी चीज़ है, वस्तु है, वो आपने इस जल के अंदर डाल देनी है। चौथी चीज़ आपको चाहिए एक हल्दी की गांठ। हल्दी की गांठ जैसे कि आप सभी जानते हैं, हल्दी बहुत शुभता का प्रतीक मानी जाती है। हल्दी का रंग पीला है, जो बृहस्पति देव का रंग पीला है, समझ गए? तो बृहस्पति देव प्रसन्न हो गए। और साथ में भगवान गणेश के लिए हल्दी प्रतीक मानी जाती है, तो इससे आपका ये भी फायदा हो गया। तो एक हल्दी की घाट जब आपने उस लोटे में, कलश में डाल दी, तो वहां पे कौन-कौन आ गए? माता, पिता, माँ लक्ष्मी, भगवान श्री हरि विष्णु और साथ में गणेश भगवान, पांचों का आशीर्वाद आपको एक ही लोटे में मिल गया। अब आपने करना क्या है, इस लोटे को आपने कहाँ रखना है? अपने मंदिर में। जो भी आपके इष्ट देवी देवता हैं, जो भी आपके कुल देवी देवता हैं, उनके समक्ष इस लोटे को आप रख दीजिए। ठीक है, अपने कुल देवी देवता के समक्ष आपने रखना है, मंदिर में उनके समक्ष रख दीजिए। हाथ जोड़ के अब अपनी मनोकामना बोलनी है आपने, जो भी आपकी मनोकामना, जो भी आपकी इच्छा है उसे बोल दीजिए। बोलिए, फिर हाथ जोड़िए, अपने इष्ट देवी से, देवता से प्रार्थना कीजिए कि आपकी वह इच्छा, वह मनोकामना पूर्ण हो जाए। जो भी है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, जो भी है, ऐसी मत कोई मनोकामना बोलिए कि जो संभव ही ना हो सके। तो ऐसी मनोकामना चाहिए जो 24 घंटे में हो भी जाए, असर भी दिखाए। मनोकामना बोलने के बाद उस जल को आपने क्या करना है, पी लेना है, पूरा जल पी लीजिए। अब आप क्या करेंगे, आपको सबका आशीर्वाद मिल चुका। उसमें अगर पायल डाली है, बिछिया डाला है या चांदी का सिक्का डाला है, जो भी डाला है उसे उठा के अपनी उसी जगह पे रख दीजिए। उसमें बचेगी एक हल्दी की जो गांठ, उस हल्दी के गांठ को आपने करना क्या है, क्या करेंगे आप, आपके घर के आसपास जो भी मंदिर है वहां मंदिर में जरूर तुलसी का पौधा होगा। तुलसी का पौधा अगर नहीं है तो फिर पीपल का वृक्ष, केले का वृक्ष, कोई सा भी वृक्ष हो वो भी चलेगा। सबसे सर्वप्रथम तो तुलसी का पौधा ही चाहिए, वो भी मंदिर का। मंदिर जाना है, मंदिर में जो भी आपको मिल जाए तुलसी का पौधा, तो वहां पे गड्ढा खोद के इस हल्दी की गांठ को आपने वहीं पे दबा देना है और अपनी मनोकामना फिर से तुलसी मैया से बोलनी है और प्रार्थना करनी है कि आपकी ये इच्छा पूरी हो जाए। तुलसी का पौधा नहीं है तो फिर पीपल के वृक्ष में या तो केले के वृक्ष की जड़ के पास भी आप इसे दबा सकते हैं और हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे कि आपकी वह मनोकामना पूर्ण हो जाए। बस ये छोटा सा एक उपाय करके देखिए, उसके 24 घंटे बाद ही आपकी वह मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। विश्वास और यकीन और श्रद्धा के साथ करिएगा, ये नहीं कि दिल बहलाने के कर रहे हैं, और अपने इष्ट देवी देवता पे विश्वास भी रखिएगा। आपकी हर इच्छा को वो अवश्य पूर्ण करेंगे। आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी, आपकी हर मनोकामना जरूर पूरी होगी। देरी सही, अंधेर नहीं है भगवान के घर, इच्छा जरूर पूरी होती है। तो 24 घंटे में आपकी यह इच्छा पूरी हो, ऐसी मैं मनोकामना करती हूँ भगवान से कि आप जो भी चाहते हैं वो सब कुछ पूरा हो जाए। आप मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आऊँगी इसी तरह के बहुत ही छोटे से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।